endarcubic FCC में परमाणों की तरिजय को किस प्रकार से हम ज्यांत करेंगे उस बारे में आज चर्चा करनी है तो आप देखेंगे यह हमारा जो है एक FCC है एक घण है और इसमें जो हमारे देख रहे हैं आप यह परमाणों है और ये परमाण इसके 8 कोरों परस्तित होता है और एक जो है इसके केंदर पर फलक के केंदर पर उपस्तित होता है यानि सारे फलकों पर एक एक परमाण उपस्तित होगा तो इस तरीके से आप देख रहे हैं ये इसका जो है एक डायागोनल बन रहा है तो इस diagonal में आपके तीन पर्मान इस तरह से लगे रहेंगे तो ये वाली distance जो होगी ये A होगी क्योंकि घन के कोर के लंबाई है अब चूंकि घन के चारों कोर बराबर होते हैं तो इसलिए ये लंबाई और ये लंबाई जो हैं बराबर होंगी तो यहाँ पर आप देख रहे हैं एक समकोंट तरभुज बन करके निकल करके आ रहा है और ये कुछ इस तरह से देखेगा ये distance A होगी अर्थात ये वाली और ये जो आपकी A और B वाले जो distance है वो भी A है ये भी A है ये बी A है और ये वाली जो distance होगी इस distance को आप देख रहे हैं यानि हमारे पास AB distance A है AC distance भी A है यानि ये दूरी भी A है ये बराबर हैं दोडूं B C बराबर 4R हो गया क्योंकि ये R हो गया परमान है तो आप देख रहे हैं ये 1R, 2R, 3R, 4R, ये 4R होंगे इस तरह से यानि ये बीच में 20 हो गया फिर ये है न तो इस तरह से 2R हो गया और ये 2R 4R हो गया यहाँ पर 4R हो गया अब हम यहाँ पर पाइथागोरस का परमे लगाते हैं 4R के बरावर है तो 4R² is equal to A² plus A² ये भी A है और ये भी A है तो 2A² हो गया 16R² हो गया 4.16R² हो गया तो 16R² हो गया तो हमारे पास ये हो गया 2A² तो R² बरावर क्या हो जाएगा ये यहां से आपने R² की value निकाल दी तो हमारे हो गया 2A² बटे 16 ये 8 बार कट गया तो हमारे पास R² बरावर आ गया A² बरावर आट तो R बरावर हमारा क्या हो गया A बरावर 2 यानि ये 8 को हम क्या लिख सकते है 2 बरावर 2 लिख सकते है इसको हम इस तरह से भी लिख सकते है बरावर 2 इंटो A बरावर 4 इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं बहुत आसान है बिलकुल एक मैस का फॉर्मूला इसमें लगना है इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं यह हमको याद रखना पड़ेगा R बराबर होता है कोर के लंबाई बटे 2-2 यानि इसको A upon 2-2 भी लिखा जा सकता है इसको इस तरह से लिख सकते हैं अंडर रूट 2-A upon 4 इस तरीके से भी इसको आप लिख सकते हैं